हालो एब्रीवन असलाम अलेकुम एंड विल्कम बैक तो माय चैनल इस मी इसमा सिद्धिकी और आज का जो ब्लॉग है वो है वो है वेट लॉस का सो मैं बताना चाहूंगे यहां पे कि मैंने लास्ट यह नेमेंबर दिसेंबर तक मही मैंने मतलब जो भी किया था डाइटिंग और जो भी वेट लॉस कर रहे थी मैं तभी करके मैंने 58-59 पे छोब दिया था अपना बेट आज तक मैंने कुछ नहीं किया लाइक मतलब वॉक वक तो नॉर्मल करती थी बट ऐस सच मैंने डाइट में बहुत जादा वो नहीं धिया रहे कि प्रॉपर डाइट नहीं किया य मैं बता दू कि मैंने 4-5 किलो वेट गेंड कर लिया है और अभी रिसेंटली मुझे जब पता चला मतलब मैं वेट भी नहीं देखती थी अपना कि क्या है मतलब पता था कि ठीक है एक दो किलो बढ़ेगा तो बढ़ेगा कोई बात दी इतना तो मैंने लेके चल रही हो बट जब मुझे ये पता चला कि मेरे फोटो 5 kg बढ़ गए और मुझे न मेरी टमी भी थोड़ी सी ऐसी दिखने लग गए थी मतलब बड़ी बड़ी सी तो मैंने का भाया ये तो बहुत बुरा हो रहा है फिर से मैं दुबारा उस फेज में नहीं जाना चाहते और मैंने अब चैलेंज है वो वन मंद का रहेगा जिसको मैंने फोर वीक्स में डिवाइट किया है हर चार हफते का मेरा टारगेट है कि मुझे किसी हाल में 4-5 kg अपना वेट कम करना है तो मैंने अपनी साइच चीज़ शुरू की तो आज की जो शुरुआती वह थी मेथी पानी से जो मॉ चपाती एक बाउल कर्ड एंड वन बाउल सेलेड एंड वन ग्रीन विजिटेबल जिसमें की मैंने आज तुरह बनाई थी तो तुरह ली है जस्ट हैद मैं लांच एंड लंच के 30 मिनिट के बाद मैंने ये ग्रीन टी लिए तो जब भी आप कोई हैवी मीन लो उसके 30-40 मिन तो मतलब बहुत जादा भूग नहीं थी मुझे तो सिफ मैंने सिफ लाइट दो बिस्कित लिया है अगर आपको जादा भूग हो तो आप इसके साथ में रोस्ट चना भी ले सकते हो उससे आपको पेट भर जाएगा बट मुझे इतनी भूग नहीं थी अन ये था मेरा डिनर इसके बाद मैंने एक ग्रीन टी ली तो गाइस इस वीडियो प्लीस लाइक, कमेंट, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल, स्टे टून